अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी ठीक है। तो ये सैटरडे का vlog है। तो ये जनाब साढ़े तीन बजे से उठे हुए हैं और फिर इनको अराउंड सेवन फिफ्टीन के करीब मैं नीचे लेके गई थी for vitamin D. Vitamin D बच्चों के लिए ज़रूरी होता है फॉर their healthy bones. तो मैं यूजुअली लेके जाती हूँ, बट कई कई बार हफ़्ते में दो तीन बार तो मिनिमम लेके ही जाती हूँ। देखिए इन्हें ऐसे खुला रखना चाहिए, सो धूप बेसिकली उनके पीठ में पड़ना चाहिए, so it is better for their absorption. फिर मैंने इन्हें ज़्यादा टाइम खुला नहीं रखा था because इधर मौसम बदल रहा है, ठंडा हो रहा था। तो हम लोग जल्दी भी आए थे, वो एक्चुअली एट एट थर्टी के बाद में आना चाहिए शायद, तो, तो अच्छा धूप रहेगा। तो इधर ठंड था तो मैंने उन्हें जल्दी ही फिर ऊपर का टॉप पहना दिया था। तो ये जो उठे हुए थे ना, फिर जाके उन्होंने आ, मैं फिर एट थर्टी के करीब या एट फोर्टी फाइव के करीब मैं उन्हें नाश्ता दिया था। बिना नाश्ता किए उधर ही सो गए, मतलब फ्रेंच टोस्ट दिया था तो आधा खा के मैं इधर किचन में बिज़ी थी, वो खा रहे थे, मैं देख रही थी कि वो खा रहे थे। फिर मैं कुछ काम में ज़्यादा ही मसरूफ़ हो गई थी किचन में, तो उनकी तरफ ध्यान नहीं गया और मैं पाँच मिनट पाँच मिनट के अंदर वो खाते खाते उधर ही सोफ़ा में सो गया था। इतनी नींद आ रही थी उसको। फिर I think around eleven thirty को उठे, अराउंड एट फोर्टी फाइव को, एट फोर्टी फाइव पे सो के वो एट थर्टी पे उठे, सॉरी एट फोर्टी फाइव पे सो के एलेवन थर्टी पे उठे। ये देखो इधर मस्ती कर रहे हैं ये। सो, ऐसा गुज़रा हमारा दिन, दिन की शुरुआत ऐसी हुई। ये देखिए ये कितनी खूबसूरत सी ये है इधर, ये हमारे एरिया में ही है, हमारे गार्डन्स के साथ। उधर कभी मैं सोचती हूँ कि सुबह जाके उधर बैठ के कॉफ़ी आराम से एंजॉय करूँगी, बट ये तो कभी होता ही नहीं बच्चों के साथ, इनके टाइम के हिसाब से सब कुछ होता है। फिर आ गई मैं किचन पे सुबह नाश्ता बनाने के लिए। ये आ, ग्लास की जार है जिसमें मैं पानी भर रही हूँ, गर्म पानी। आ, मैं इससे पहले स्ट्रगल करती थी वो घी का बॉटल धोने की, इसमें मैं घी स्टोर करके रखती हूँ, तो बहुत स्ट्रगल करती थी कैसे धोऊँ कैसे धोऊँ। फिर मेरे सासू ने सासू माँ ने बोला कि उस पर गर्म पानी डालो, थोड़ी देर रखो और फिर आसानी से वो निकल जाएगा। वाकई में ये बाद में मैं एक घंटा रखी और ये आसानी से, मतलब घिसना कुछ नहीं पड़ा, तो इमीडिएटली निकल गया। और ये मैंने इधर कैरेट एंड ब्रोकली का सूप बनाया था सुबह ब्रेकफास्ट के लिए।
ये मैंने दो
ग्लास बॉक्स ऑनलाइन ऑर्डर किए थे। बेसिकली ऐसे डिवीज़न वाले चाहिए थे मुझे, जहाँ पर एक तरफ मैं coriander leaves and curry leaves एक ही में डाल सकूँ। तो वो अक्सर कोरिएंडर लीव्स ख़राब हो जाते हैं ना जल्दी, तो इसको फिर सेव करने का मुझे यही लगा, तो इसके अंदर सेव करके और टिश्यू के साथ रैप करके इसके अंदर डालूँगी। एंड ग्रीन चिलीज़, तो जब अभी कुछ पकाना होगा तो एक ही में सब मिलेगा ना, वरना दूसरे दूसरे डब्बों में ढूंढना पड़ता था। तो इसीलिए मैंने ये एक ऑर्डर कर दिया है ऑनलाइन, जो जस्ट अभी अराइव हुआ है। देखिए, वैसे ये लंच के लिए भी चलेगा हस्बैंड के लिए, बट ये थोड़ा स्पेस थोड़ा छोटा ही हुआ। बट I think ये इसके लिए कोरिएंडर लिए कोरिएंडर लीव्स और इसके लिए भी छोटा ही हो गया। मुझे लगा थोड़ा स्पेशियस एंड बड़ा होगा, but it is a little small. देखते हैं, एडजस्ट करके डालती हूँ फिर मैं। देखिए कुछ इस तरह से स्टोर कर दिया, इसको अब कवर कर दूँगी एंड बंद करेंगे। और इसमें मैंने थोड़ा coriander leaf and curry leaf, थोड़ा इसमें भी करी लीफ डाला है इसमें भी, क्योंकि इसमें स्पेस कम था ना, तो इसमें दोनों में डिवाइड करके डाल दिया। अब देखते हैं कितने टाइम तक लास्ट करता है। ये शाम का टाइम था, हस्बैंड जल्दी आ गए थे और उन्हें भूख लग रही थी, तो फिर पोटैटो और स्वीट पोटैटो का मैंने फ्रेंच फ्राइज़ बना दिया। इसमें आ, सब मिक्स करके फिर बेक कर दिया मैंने। आ, मैं डीप फ्राइड आइटम्स हमेशा अवॉइड ही करती हूँ। हम लोग बूढ़े बुढ़ापा की तरफ जा रहे हैं, तो I am just taking care of health, avoiding deep fried stuff. कभी कभी महीने में दो बार खा लेते हैं बस, इसके अलावा डीप फ्राइड कभी नहीं खाते। इवन रमज़ान के टाइम में मैं फ्राइड नहीं बनाती हूँ, बहुत कम, ज़्यादा मैं बेक्ड आइटम्स ही बनाती हूँ जितना हो सके। और ये न्यूट्रिशनल ईस्ट मैं ऐड कर रही हूँ, ये ऑप्शनल है, बस था सामने तो ये कब से पड़ा हुआ था, किस किसी तरह यूज़ करना है तो बस इसमें डाल दिया मैंने। ये जूस में वगैरह डाल सकते हैं ये nutritional yeast, it's good, it's form of instead of regular cheese you can use this, it's it has good nutrients in it, that's why it is called nutritional yeast. तो बस ये ऑप्शनल है, you know, just gives that a little cheesy flavour. तो बस ये बेक करने के लिए रख दिया। एंड uh, शाम का टाइम था ना, कुछ लाइट पे ही खा, लाइट ही बनाया था मैंने। और यही चीज़ मैंने रायान को भी दे दिया था। या कभी-कभी मैं फ्रूट्स पॉपकॉर्न दे देती हूँ रायान को शाम के लिए। आज मैंने ये दिया और पॉपकॉर्न भी बनाया था। पॉपकॉर्न एक एडिक्शन हो गया है मुझे ना, बस शाम पे नहीं खाऊं तो इतनी तलब होती है।
सो ये बस ये बना लिया था मैंने। अगर आप ट्राई कर रहे हो तो डेफिनेटली Instagram में मुझे टैग कर देना, मुझे उधर भी फॉलो करना। अगर आपको पसंद आएगी मेरे रेसिपीज़ या ऐसा कुछ तो please share, like and subscribe. और फिर रात में मैंने ये आलू और पालक की सब्ज़ी बनाई थी रोटी के साथ। और रयान सो गए थे। मैं यूजुअली बहुत जल्दी कोशिश करती हूँ कि डिनर करूँ, बट थोड़ा लेट हो गया था आज, एट अराउंड एट फोर्टी फाइव हो गया था। यूजुअली एट ओ क्लॉक के अंदर मैं कोशिश करती हूँ करने के लिए, बट नहीं हो पाया। ये टाइम मेरा टाइम है, ये मैं खाते खाते कुछ पाकिस्तानी सीरियल्स देखती हूँ। तो अभी तो फ़िलहाल मैं जलन और ये क्या लोग कहेंगे देख रही हूँ। एनीवेज आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी है तो please consider subscribing. Thanks. See you in my next vlog. Until then, take care and Allah Hafiz. Assalamu alaikum.